आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में आपसे बोला है कि what will happen to the focal length of a convex lens when it will be immerse in water, है ना। तो हमें जब एयर के अंदर था और जब वाटर के अंदर है तो उन दोनों केसेस के अंदर हमें इसकी फोकल लेंथ कंपेयर करनी है, ठीक है। तो हमें पता है कि according to lens formula one by F is equal to mu minus one into one by R one minus one by R two होता है, राइट। तो यहाँ से जो हमारा एफ है focal length that is directly proportional to one by mu minus one, ठीक है। तो ये म्यू क्या होता है हमारा, जैसे ये लेंस है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमारा है मान लो एन है, ठीक है, और साइड वाले के मतलब बाहर के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कुछ हमारा एन डैश है, ठीक है। तो हमारा म्यू जो है वो क्या होता है, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब नहीं, लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपन बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना, तो एन अपॉन एन डैश हमारा जो है वो म्यू होता है। तो जब एयर होगी तो उसके इसके अंदर एन डैश क्या होगा, वन होगा, ठीक है। जब एयर है, एयर के अंदर एन डैश वन होगा तो ये क्या बन जाएगा, म्यू, है ना। वाटर के अंदर एन डैश कुछ वन से बड़ा होगा, है ना, तो जो म्यू होगा ये अगर जैसे एन वन से बड़ा होगा तो जो म्यू होगा वो क्या आएगा, less than N, less than N आएगा, है ना। तो mu will be less than N. तो जब हम इसको पानी के अंदर डाल रहे हैं तो जो म्यू की वैल्यू है, म्यू है हमारा, ये रिड्यूस हो जा रहा है। अगर म्यू घटेगा तो ये पूरी चीज़ हमारी रिड्यूस होगी, अगर पूरी चीज़ रिड्यूस होगी तो जैसे म्यू घटेगा तो म्यू घटा, है ना, डिनोमिनेटर अगर छोटा हुआ तो ये न्यूमरेटर, ये पूरी चीज़ क्या हो जाएगी हमारी, बढ़ जाएगी। तो हमारा जो फोकस है वो क्या हो जा रहा है, इंक्रीज। तो जब हम इसकी इसी convex lens को पानी के अंदर इमर्ज करेंगे तो उसकी जो फोकल लेंथ है वो इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, focal length will increase.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।